Hello friends, welcome to Madhav dresses. Madhav dresses में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज की वीडियो में देखिए फ्रेंड्स, हम एकदम से नए डिज़ाइन की लड्डू गोपाल की ड्रेस बनाएँगे और बहुत कम मटेरियल से हम एक हैवी ड्रेस को तैयार करेंगे। तो यहाँ पर देखिए हमने ये नेट का कलर कॉम्बिनेशन लिया है, ब्लू और येलो, बहुत ही प्यारा कलर कॉम्बिनेशन है। और यहाँ पर देखिए हमने इस तरह से मल्टी कलर की लेस ली है, इसमें बीच में मिरर लगा हुआ है। इस तरह की लेस है, आपके पास जो भी कोई लेस हो आप उससे इसको बना सकते हैं। तो देखिए इनको पहले हम साइड कर देते हैं। सबसे पहले हमें क्या करना है, जो ड्रेस बनाएँगे वो बनाएँगे हम चार नंबर और पाँच नंबर लड्डू गोपाल जी के लिए। तो उसके लिए मैंने यहाँ पर देखिए नौ इंच का डायामीटर कट कर लिया है और उसके बाद मैंने यहाँ पर अस्तर के दो कपड़े कट किए हैं, ये देखिए इस तरह से। अब इन दोनों कपड़ों को ऐसे रखेंगे और इसके ऊपर हम इस डायामीटर को ऐसे रख देंगे और फिर हम इसके किनारी किनारी पर सिलाई लगा लेंगे चारों तरफ। यहाँ पर देखिएगा किनारी पर हमने सिलाई लगा ली है। अब इसके बाद हमें कमर कट करनी है। तो देखिए ये जो सिलाई है, इस सिलाई से हम इस सिलाई को यहाँ से ऐसे मिलाएंगे और इस तरह से मिला करके फिर इधर से फोल्ड करेंगे और यहाँ से देखिए बुकरम से बुकरम मिलानी है ऐसे। और बुकरम मिलाने के बाद फिर हम इसमें देखिए यहाँ पर कमर कट का मार्क लगाएंगे पॉइंट सेवन फाइव पर, यानी कि पौना इंची पर। पौना इंची पर इस तरह से मार्क लगा करके यहाँ पर गोलाई कर देंगे और इसको कट करेंगे और फिर एक साइड से यहाँ से कट कर लेंगे। यहाँ से कट करने के बाद अब हमें इसको पलटना है। तो देखिए ऐसे कर लेंगे हम इसको। और यहाँ पर देखिए हमारे ये दो कपड़े हैं, इस तरह से इनको ऐसे पकड़ेंगे यहाँ से और एक को पकड़ लेंगे दूसरे हाथ से और इसको यहाँ से देखिए हमें ऐसे निकालते जाना है, यानी कि इस बेस को हमें पलटना है। इस तरह से देखिए आराम आराम से करते जाएं और ये बहुत आसानी से पलट करके तैयार हो जाएगा। फिर हम हाथ दे करके ऐसे देखिए इसके अंदर ऐसे हाथ से इसको सेट कर लेंगे। देखिए यहाँ से जैसे ऐसे रह गया है ये, तो इसमें हाथ ऐसे करेंगे अंदर की साइड तो अच्छे से सेट हो जाएगा। अब हम इसके चारों तरफ यहाँ पर इसको मिला करके देखिए सिलाई कर लेंगे और फिर हम किनारे पर भी एक सिलाई कर लेंगे, मर्जी है आपकी, नहीं तो आप इसको आयरन से भी सेट कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए हमने इस तरह से सिलाई करके इसको लॉक कर लिया है। अब हमें क्या करना है, यहाँ पर देखिए बिल्कुल इसके सेंटर में ऐसे मार्क लगाना है। तो या तो आप इसको देखिए ऐसे फोल्ड करके मार्क लगा सकते हैं या आप इंच टेप से नाप के। तो मैं यहाँ पर देखिए फोल्ड करके ऐसे इस पर मार्क कर दूंगी। तो इधर की साइड हम इसके ऊपर एक मार्क ऐसे लगा लेंगे। तो देखिए ये बिल्कुल हाफ हो गया। अब उसके बाद हम यहाँ से मेज़र करेंगे इसको। तो देखिए ये है पौने चार इंच, चार इंच ही मान लेते हैं हम इसको। तो इसके हाफ में हम यहाँ पर मार्क लगाएंगे, यानी कि दो इंच पर। और इस तरह दो दो इंच पर मार्क लगाते हुए चले जाएंगे और सारे मार्क को फिर हमें आपस में मिला लेना है। इस तरह से देखिए ऐसे यहाँ पर सर्कल बन जाएगा।
ऐसे ही हमें इधर की साइड मार्क लगाना है। अब देखिएगा, हमने यहाँ पर चारों तरफ़ ये मार्क लगा लिया है। इसके बाद हम इसको यहाँ से मेज़र करेंगे। तो ये देखिए यहाँ पर दो इंच है। अब हमें नेट की पट्टी कट करनी है तो हम थोड़ी सी एक्स्ट्रा पट्टी कट करेंगे, सवा दो इंच चौड़ी पट्टी कट करेंगे। हमें यहाँ से यहाँ तक हाफ़ में येलो कलर से काम करना है और यहाँ से यहाँ तक ब्लू कलर से काम करना है। तो इस तरह से मैंने देखिए दोनों कलर की पट्टियाँ कट करके रखी हैं। यहाँ पर ये देखिए सवा दो इंच से भी थोड़ी सी एक्स्ट्रा ही कट हो गई है। तो इसको हमने कट कर लिया है, जो एक्स्ट्रा पट्टी होगी उसको हम बाद में कट कर देंगे। यहाँ पर देखिए ये सवा दो इंच है और लगभग हमने तीन चार पट्टियाँ एक कलर की कट की हैं। तो इसको देखिए हम यहाँ से ऐसे प्लेट्स बनाना शुरू करेंगे और प्लेट्स बनाएँगे हम एक दूसरी के ऊपर करते हुए, क्योंकि हमारा ब्लू कलर का ये बेस है। देखिए जब हम इसके ऊपर येलो कलर रखेंगे तो ये नीचे नहीं दिखना चाहिए। तो इसलिए हमें बहुत गहरी गहरी सी प्लेट्स लगा करके तैयार करनी है। यहाँ पर सिलाई लगाते हुए जाना है। इस तरह से हम इनको तैयार करेंगे और यहाँ पर देखिए हम इनको ऐसे रख करके सिल लेंगे। जब हम पूरी प्लेट्स बना लेंगे और लंबाई इतनी तैयार कर लेंगे तो यहाँ से इनको रख कर ऐसे सिल देंगे। उसके बाद फिर हम ब्लू कलर की नेट से बनाएँगे और जब हम यहाँ पर आ जाएँगे तो जो हमारी ये लास्ट वाली प्लेट होगी, जैसे देखिए ये यहाँ पर होगी तो ऊपर से हम यहाँ पर देखिए जैसे इसके प्लेट बनाएँगे ब्लू कलर की तो इसको मैं आपको बताऊँगी कि यहाँ पर कैसे स्टिच करेंगे। इसको हमें यहाँ से ऐसे मोड़ करके इसके ऊपर ये प्लेट इस तरह से बनानी है। ये देखिएगा यहाँ पर। और जब लास्ट वाली प्लेट होगी तो उसके ऊपर हम इसको थोड़ा सा चढ़ा करके ऐसे रख देंगे और फिर इस ब्लू वाली फ्रिल को भी यहाँ पर सिल लेंगे। तो इस तरह से हमें इतना ये काम कर लेना है, उसके बाद आपको बताती हूँ। देखिएगा, आपको एक बार अच्छे से और समझा देती हूँ। यहाँ पर देखिए, जैसे हमने इस फ्रिल को सिल लिया है और यहाँ पर हमने देखिए इसके सेंटर तक इसको सिला है। अब उसके बाद हमने देखिए ब्लू वाली जो नेट है, इसको यहाँ से देखिए पहले थोड़ा सा ये अंदर की साइड फोल्ड कर दिया था, उसके बाद हमने ये प्लेट्स बनाई हैं। अब इन प्लेट्स को देखिए यहाँ से रखेंगे हम इसके थोड़ा सा ऊपर से, देखिएगा इस तरह से। तो आपको पता चल रहा है कि यहाँ पर कोई मतलब बीच में दूसरा कलर है, कुछ पता नहीं चल रहा है। ऐसा लग रहा है जैसे हमने यहाँ पर जोड़ लगा दिया है। अब हम इसको यहाँ से देखिए ऐसे लगाना शुरू करेंगे और इसको यहाँ तक लगा लेंगे। अब इसको तैयार करने के बाद हमें इसको देखिए यहाँ से मेज़र करना है और यहाँ से हम इसको सिर्फ़ सिलाई तक मेज़र करेंगे। हमें एक्स्ट्रा पट्टी नहीं लेनी है, यहाँ तक लेनी है। तो देखिए यहाँ पर ये पौने दो इंच है, वन पॉइंट सेवन फाइव। अब जो हम नेट की पट्टी कट करेंगे वो वन पॉइंट सेवन फाइव की कट करेंगे। तो यहाँ पर देखिए हमने पट्टी को कट कर लिया है और दोनों कलर की पट्टी हमने कट की है। अब जैसे हमने देखिए यहाँ पर प्लेट्स बनाई है, ऐसी इन पट्टियों में प्लेट्स बनाएँगे और जिधर ब्लू साइड ब्लू हमने नेट लगाई है, इधर तो जिधर हमने ब्लू लगाई है, उधर हम येलो लगाएँगे और जिधर हमने येलो फ्रिल लगाई है, उधर हम ब्लू कलर लगाएँगे। तो इस तरह से हम अपोजिट करेंगे और इस तरह से फ्रिल बना करके ऐसे ही हम यहाँ पर भी सिल लेंगे, जैसे मैंने देखिए आपको यहाँ पर बताया है। ये वाला सिलना बताया है, ऐसे ही इसको एक दूसरे के ऊपर चढ़ा कर रखेंगे और पूरी इसको घेरे को तैयार कर लेंगे। अब देखिए इसको करने के बाद हमें क्या करना है, हमने जो ये वाली फ्रिल बनाई है, इनको हम ऐसे सेट करेंगे हाथ से और ये इसकी किनारी पर हम यहाँ पर सिलाई लगाते हुए जाएँगे। तो ये जो पूरा सर्कल है, इसको ऊपर हमें एक सिलाई लगा देनी है, क्योंकि हमें फिर आगे इस पर डिज़ाइन बनाना है। और सिलाई लगाने के बाद फिर हम ये जो दोनों साइडें हैं, इनको टिश्यू रिबन से लॉक करेंगे। यहाँ पर देखिए टिश्यू रिबन लेंगे, नीचे से थोड़ा सा फोल्ड करके और इसको आधा नीचे रखेंगे, आधा ऊपर रखेंगे और इस तरह से इसको लगाते हुए चले जाएँगे। इधर से है ये, देखिए इधर से मुड़ा हुआ है, ऐसे रख देंगे और इसको हम लगा लेंगे इधर भी और इधर भी, दोनों साइड लगाएँगे। फिर उसके बाद जब हम ये रिबन से लॉक कर लेंगे, फिर हम इसमें नेफा लगाएँगे। तो नेफा लगाने के लिए हमने नेट की पट्टी को कट कर लिया है। तो देखिए ये है यहाँ पर तीन इंच चौड़ी पट्टी और हमने पट्टी बड़ी कट की हुई है, एक्स्ट्रा पट्टी को हम बाद में कट कर देंगे। अब इस पट्टी को हम ऐसे डबल मोड़ देंगे और यहाँ पर पहले चाहें तो आप एक सिलाई लगा सकते हैं, नहीं तो आप इसको ऐसे भी लगा सकते हैं डायरेक्ट। अब हम इसको देखिए ड्रेस को उल्टा करेंगे और पट्टी को यहाँ से फोल्ड करेंगे और यहाँ से रखते हुए धीरे धीरे घुमाते हुए पूरी कमर पर इसको लगाते हुए चले जाएँगे। इस पट्टी को सिलने के बाद इसको हम देखिए सीधी साइड लेकर आ जाएँगे। यहाँ पर इस तरह से निकाल लेंगे ऊपर की साइड और इसके अंदर हमें लगानी है अब डोरी। तो डोरी लगाने के लिए देखिए हमने ये डोरी ले ली है और इस नेफे के अंदर हमें डोरी लगानी है। तो हम यहाँ पर देखिए डोरी को रख देंगे और इस पट्टी को पहले हल्का सा देखिए यहाँ से ऐसे थोड़ा सा फोल्ड करेंगे और फिर उसके बाद इसको रख के और फिर इसको एक बार फिर से फोल्ड कर देंगे। देखिए इस तरह से ये नेफा बनेगा। तो इस तरह से हम इसको तैयार करेंगे। पूरे पर सिलाई लगा लेंगे यहाँ तक। बेस बन के तैयार हो गया है। यहाँ पर देखिए नेफा हमारा कितना फिनिशिंग के साथ बना है। अब हम इसको डेकोरेट बाद में करेंगे, पहले इसकी चोली बनाएँगे। तो चोली बनाने के लिए यहाँ पर हमने एक नेट की पट्टी को कट कर लिया है, जिसकी लंबाई है यहाँ से 11 इंच और चौड़ाई है इसकी तीन इंच। और अब हम क्या करेंगे, देखिए इस पट्टी को ऐसे मोड़ेंगे यहाँ से और एक बार यहाँ से और फिर एक बार यहाँ से। इस तरह से तीन बार फोल्ड करके हम यहाँ पर सिलाई लगाएँगे और फिर टिश्यू रिबन की हेल्प से इस पूरी पट्टी को लॉक करेंगे। पट्टी को लॉक करने के बाद इसको हम देखिए यहाँ से बीच में से कट कर देंगे।
इस तरह से। और कट करने के बाद देखिए, यहाँ से ऐसे ही हम इसके ऊपर सिलाई लगाएँगे, यहाँ से वी शेप में ऐसे सिलाई लगाते हुए चले जाएँगे। लगभग सवा इंच की दूरी पर हमें ये सिलाई करनी है और उसके बाद फिर हम इसको खोल लेंगे तो ये कुछ इस तरह से आ जाएगी और नीचे की जो ये साइड है इसको हम टिश्यू रिबन से लॉक करेंगे। इसको करने के बाद फिर हमें देखिए फ्रिल बनानी है। तो यहाँ पर मैंने दो इंच चौड़ी नेट की पट्टी ली है और लंबाई में लिया था मैंने इसको लगभग पच्चीस इंच। इसको आप ज़्यादा कम बाकी अपने अकॉर्डिंग ले सकते हैं और यहाँ पर देखिए हमने थोड़ी थोड़ी दूरी पर इस तरह से गैप देते हुए इसके ऊपर प्लेट बना ली है। अब हम इस पट्टी को बीच में से कट कर देंगे यहाँ से इस तरह से और कट करने के बाद इसे चोली पर लगाएँगे। तो चलिए अभी बताती हूँ आपको कि कैसे लगानी है। फ्रिल को हमें यहाँ पर इस तरह से लगाना है। देखिए जैसे ये फ्रिल है और हम यहाँ पर चोली लेंगे, इसके पहले हम सेंटर में देखिए इसको ऐसे कर लेंगे यहाँ पर एक मार्क और फिर इसका सेंटर रखेंगे यहाँ पर इस तरह से और इसको हम यहाँ से देखिए ऐसे रख करके इस तरह से थोड़ा सा गोलाई देंगे हम इसमें, जिससे कि गोलाई की तरह से बाहर निकले। यहाँ से अंदर की तरफ़ कर देंगे और यहाँ से इस तरह से और इस पर हम सिलाई लगा लेंगे। तो देखिए ये इस तरह से बनेगी। सेम ऐसे ही हमें इधर पर फ्रिल लगानी है। इस तरह से देखिए हमारी चोली बन गई है। अब हमें देखिए पीछे जो ये नेट हमने लगाई हुई है, देखिए थोड़ी सी एक्स्ट्रा यहाँ की साइड निकली हुई है, इसको हम कट करके यहाँ से निकाल देंगे। ये देखिए ऐसे जो एक्स्ट्रा नेट है उसको कट कर लेना है और इसको कट करने के बाद अब हम ड्रेस को डेकोरेट करेंगे। तो यहाँ पर देखिए मैं आपको बता देती हूँ, डेकोरेट करने के लिए हमने एक ये मल्टी कलर की लेस ली है इस तरह से और हमने देखिए कुछ ये पॉलन्स लिए हैं येलो कलर के और कुछ हमने ये रेड कलर के पेपर फ्लावर लिए हैं। इनकी हेल्प से हम इस ड्रेस को डेकोरेट करेंगे।
देखिएगा फ्रेंड्स, इस लेस को हमने थोड़ा सा यहाँ पर भी लगा दिया है, जिससे कि लुक और भी ज़्यादा सुंदर हो गई है। देखिए, बहुत ही प्यारी ड्रेस बन करके तैयार हुई है और मैं चोली दिखा देती हूँ। यहाँ पर देखिए, चोली में भी एक साइड मैंने दो ये बूटी लगा दी हैं लेस वाली और एक तरफ़ ये पोलन और एक ये फ्लावर। इस तरह से चोली का लुक आएगा। तो देखिए फ्रेंड, बहुत ही प्यारी ड्रेस बन करके तैयार हुई है। मुझे तो बहुत सुंदर लग रही है। एक बार कान्हा जी को भी पहना कर देख लेते हैं कि उन्हें कैसी लग रही है। देखिएगा फ्रेंड्स, Laddu gopal जी ने ड्रेस पहन ली है। बहुत ही प्यारी ड्रेस लगी है। और आप इस ड्रेस को दो तरह से पहना सकते हैं। जैसे कि देखिए मैंने इसकी ओपन साइड आगे की ओर रखी हुई है। आप इसको पीछे की साइड करेंगे तो ये लेस इधर आ जाएगी और फ्लावर्स इधर आ जाएँगे, दूसरी साइड आ जाएँगे। और अगर आपको इसकी पगड़ी सीखनी है तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, तो मैं नेक्स्ट वीडियो में इसकी पगड़ी आपको बनाना सिखाऊँगी। तो फ्रेंड्स, ऐसी ही सुंदर सुंदर ड्रेस सीखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है, मेरी बनाई हुई ड्रेस पसंद आती है, तो मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए राधे राधे।